हेलो दोस्तों, तो आज का टॉपिक है regenerative braking system. देखिए ये एडवांस्ड सिस्टम आए हैं जो कि हमें फायदा दे रहे हैं, हमारे इंजन्स को, हमें एनर्जी एफिशिएंट बना रहे हैं, ठीक है। और ये ब्रेकिंग सिस्टम अलग तरह का क्यों है, इसका नाम देखिए सबसे पहले, रीजनरेटिव। री मतलब दोबारा, जनरेटिव मतलब जनरेट करना। अब हमें ये पता है कि एनर्जी हमारे पास कांस्टेंट है, टोटल एनर्जी जो है वो कांस्टेंट है। अब एनर्जी का कन्वर्जन हमें पता है कि एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट की जा सकती है, ठीक है। उसका हमने फायदा उठा लिया। फायदा किस तरह से उठाया कि देखो यार, किसी ना किसी के दिमाग में सबसे पहले आता है ये आइडिया, कोई ना कोई आता है, उसको इंजीनियरिंग में लाना ये मेन काम आता है। अब किसी ने दिमाग क्या लगाया, देखो कितना सही दिमाग है कि जैसे ही मान लो गाड़ी चल रही है, अब साठ की स्पीड पे गाड़ी चल रही है, साठ किलोमीटर पर आवर पे गाड़ी चल रही है, पूरी स्पीड पे आ रहे हैं, और अचानक से हमने ब्रेक लगाई। अब जब ब्रेक लगती है ना, तो हमारे पास ये मान लो यहाँ पे व्हील है, तो इसके अंदर क्या होता है, ब्रेक शूज होते हैं। ब्रेक शूज, मैं अब यहाँ पे पूरा एक्सप्लेन करने की बजाय थोड़ा सा जल्दी में रफ में बताता हूं आपको कि इस तरह से ब्रेक शूज है हमारे पास, मान लो ये है और ये भी ब्रेक शूज है। जब आप ब्रेक लगाते हो तो ये ब्रेक शूज जो है वो लग जाते हैं, इसके व्हील के साथ लग जाते हैं, ठीक है। अंदर जो सिस्टम है पूरा एक्सप्लेन नहीं कर रहा। तो ये जो लगता है ना इसके साथ जब खुलती हैं ये शू ब्रेक लगते हैं, तो यहाँ पे फ्रिक्शन होता है, बहुत ज्यादा फ्रिक्शन होता है, और सारी की सारी जो एनर्जी है आपके पास काइनेटिक एनर्जी थी, वो सारी की सारी हीट एनर्जी में बदल जाती है। तो काइनेटिक एनर्जी मेरी सारी की सारी हीट एनर्जी में बदल गई, और वो एक तरह से क्या आ गया, हीट एनर्जी क्या आ गया, वो आ गई मेरे पास वेस्टेज आ गई, कोई फायदा ही नहीं है उसका, वेस्ट गई वो मेरी एनर्जी। तो काइनेटिक एनर्जी को हम फायदे वाली एनर्जी में नहीं बदल सके जिससे हमें फायदा मिल सके। तो किसी ने दिमाग लगाया नहीं यार इस काइनेटिक एनर्जी का कोई तो फायदा उठा ले। तो हमने क्या किया कि ये मान लो यहां पे ये सिस्टम है जो हमने जब भी ब्रेक अप्लाई करना है तो हमारे पास ये जो शाफ्ट घूम रही है, ठीक है। अब एक चीज और, जब भी ब्रेक लगती है तो हमारे पास व्हील, ये देखो यहां पे भी तो फ्रिक्शन होती है, यहां पे भी फ्रिक्शन होती है जिसके कारण गाड़ी रुकती है। तो यहां भी फ्रिक्शन है, यहां भी फ्रिक्शन है, तो इनको रोकने में सारी की सारी एनर्जी वेस्ट होगी। अब देखो कि अगर जब भी ब्रेक लगाओ तो यहां एक ऐसा सिस्टम लगाओ कि ये जो व्हील घूम रहा है इसके साथ अटैच हो जाए एक मोटर की तरह से मैं अभी आपको बता रहा हूं, ये एक्चुअली क्या होगा पूरा एक्सप्लेन करूंगा। ये कंपोनेंट लगा दिया, मान लो कि ये कंपोनेंट जब लगा तो इसके साथ ही अटैच में होगा। जब भी ब्रेक लगानी है, जब ब्रेक लगानी है तो ये कंपोनेंट इसके साथ अटैच हो गया, तो इसकी एनर्जी एक तो देखो ब्रेक ने रोकना है इसको, और दूसरा इसने इसको चला दिया। इसने जब इसको चला दिया तो ये भी शाफ्ट घूमने लगी, तो ये इसकी काइनेटिक एनर्जी घुमाने में यूज होगी किसको, इसको। तो ये भी काइनेटिक एनर्जी में आगे बदल गया, ठीक है। इसकी काइनेटिक एनर्जी आगे काइनेटिक एनर्जी में ट्रांसफर होगी और ये वाली शाफ्ट घूमने लगी और शाफ्ट ने घुमा दिया आगे। मान लेते हैं छोटा जनरेटर है, ठीक है, छोटा जनरेटर है जिसको हम डायनेमो भी बोलते हैं, जनरेटर है। तो ये क्या करेगा, ये हमें इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करके देगा। वो इलेक्ट्रिसिटी हम अगर यहां पे बैटरी में स्टोर कर लें तो ये बैटरी में स्टोर होगी एनर्जी, तो ये यूजफुल एनर्जी आ गई। तो ये जो यूजफुल एनर्जी है इसका फायदा मिल गया हमें। देखो इसको कैसे यूज कर सकते हैं, एक पहली बात तो ये समझो रीजनरेट हो गया ना, रीजनरेट होगी यूजफुल एनर्जी। तो यूजफुल एनर्जी पहले पेट्रोल में थी, पेट्रोल में एनर्जी थी, उसको हमने यूज कर लिया, इंजन चला, इंजन चलने से व्हील चले, व्हील से हम वर्क डन हो रहा था, हम जा रहे थे, वो काइनेटिक एनर्जी वेस्ट जानी थी, उसकी बजाय हमने क्या कर लिया, इसको चला लिया, इसको ये चला तो हमने इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर ली, इलेक्ट्रिसिटी मैंने बैटरी में स्टोर कर ली। अब ये आपकी मर्जी है, अब क्या करना है इस एनर्जी का, चाहे आप हेडलाइट चलाने में यूज करो, चाहे आप गाने सुनने में यूज करो, चाहे वो आपके इंडिकेटर चलाए, जो भी करना है, उस बैटरी में एनर्जी स्टोर होगी, तो हमें यूजफुल एनर्जी मिल गई। अब कई गाड़ियां जो इलेक्ट्रिसिटी पे ही चलती हैं, ठीक है, दोनों चीजें आने लगी ना, अब इलेक्ट्रिसिटी पे भी चलने लगी गाड़ियां और पेट्रोल पे भी चलने लगी, डीजल पे भी चलने लगी। तो हमारे पास क्या होता है कि यही एनर्जी से हम आगे इसको मोटर को भी दे सकते हैं पावर, मोटर को दे सकते हैं पावर जो कि आगे व्हील को चला देगा। तो ये एनर्जी हमने मोटर चलाने में भी यूज कर सकते हैं। तो समझो टायर ने एनर्जी दी, एनर्जी ने टायर चलाई, ठीक है, टायर की काइनेटिक एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी में बदली, इलेक्ट्रिसिटी की एनर्जी फिर से काइनेटिक एनर्जी में बदली, तो मेरे पास घूम के फिर एनर्जी मेरे पास वहीं पे आ रही है। तो आप वेस्ट करने की बजाय उस चीज को यूज कर रहे हो, कितनी अच्छी चीज है, ठीक है। यही होता है मेरे भाई, ठीक है, जब तक आप चीज को यूज करना सही नहीं सीखते ना, ठीक है, सबसे ज्यादा हमारे घरों में चीजें यूज होती हैं, ठीक है ना, हमारे जो घर में खास करके क्या होता है, पहले तो जीन खरीदो, जीन खरीदने के बाद जब वो थोड़ी फट जाए तो उसकी निक्कर बना लो, निक्कर बन जब वो भी घिस जाए तो उसका पोचा बना लो, कुछ ना कुछ उसका यूज करते रहो। कहीं ना कहीं ये नहीं है कि यार आ, महीना हो गया पैंट यूज कर ली बस फेंक दो, नहीं, जब तक वो खत्म नहीं हो जाता तब तक हम नहीं छोड़ते। तो हमने भी ऐसा ही करना है, एनर्जी खत्म नहीं होने देनी कहीं पे। एनर्जी अगर कहीं दिख रही है, कहीं और यूज हो सकती है, करो करो उस एनर्जी को यूज, ठीक है। आपने देखा ना कई कई बार मम्मी खास करके देखना घरों में क्या, क्या करते हैं, तवा गर्म करेंगे, आप जरूर देखना घर में ये करेंगे, तवे तवे पर रोटी गर्म करेंगे, है ना, रोटी बनाएंगे, रोटी बनाने के बाद जब तवा उतारेंगे या तब गैस बंद करेंगे तो तवे में हीट एनर्जी होगी, तो मम्मी ना उस पर जाके कोली रख देगी दाल की, दाल सब्जी जो भी गर्म करनी है थोड़ी सी हल्की गर्म करनी है उस पर रख देगी, उस हीट एनर्जी को वेस्ट नहीं जाने देगी मम्मी। और मम्मी को पता है कि हीट एनर्जी मैंने वेस्ट नहीं जाने देनी, लेकिन इंजीनियर साहब को अगर नहीं पता तो दिक्कत है। तो अगर आप इंजीनियर हो और आपने एनर्जी वेस्ट जाने दी तो इससे बुरा नहीं हो सकता कुछ। तो वेस्ट मत जाने दो, रीजनरेट करो, इसीलिए regenerative braking system use में आता है। मुझे उम्मीद है कि आपको regenerative braking system का आइडिया मिल गया होगा कि मैं क्या समझाना चाहता हूं, ठीक है। और आपने मुझे ये बताना है कि ये कौन सी गाड़ी में यूज होता है, ठीक है, कौन सी गाड़ी में अभी यूज हो रहा है। और अगर आपको इस चीज की समझ आ गई है तो मेरे चैनल को सपोर्ट करें, यहाँ गोल जो बटन है उसको सब्सक्राइब करें, ठीक है, उस बटन पर क्लिक करेंगे तो सब्सक्राइब का बटन आएगा, सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियोस को आप शेयर कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप पे। Thank you, thank you.